एक कपल दुसरे कपल से एक क्रूस पर मिलता है, इन ओपोजीट कपल में एक एट्रैशन बढ़ने लग जाता है, जो भी कुछ यहाँ चल रहा है, इसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड है, हेला फ्रेंड्स, आज मैं आपको बिटर मून ये 1992 की लव, अपसेशन और रिवें करते हैं, मुवी स्टार्ट होती है, और एक कपल को हम क्रूस पर देख सकते हैं, हस्बन का नाम नाम नाइजल और वाइफ का नाम फियोना है, इनके मैरेज को बहुत सारे साल हो चुके है, इनके लाइफ में कुछ कमी होने लग रही थी, अपने मैरेज को भी कुछ सुधार आने के लिए वेकेशन वो ले रहे है, इस क्रूस में वो इंडिया ही आ रहे है, नेक सिन में हम देखते हैं कि जब फियोना वाश रूम जाती है, तो वहाँ पर एक लड़की बहुत रो रही है, वो हैंग और भी थी, नाइजल और फियोना इस लड़की को जड़ा हेल्प क देखता हैं, तो सप्राइस्ट हैं, मेमी अब पुरी तरीके से ठीक है, इन फैक, वो अपी डांस भी कर रही थी, नाइजल मेमी से बात करता है, पर मेमी वार्निंग में जो हुआ था, इसके बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहती है, वो नाइजल को डांस के लिए पु में नाइजल डेक पर आकर मून को देख रहा था, तब ही उसके पास एक आदमी आता है जो फीलचेर में है, यह हमारा और एक मेन क्यारेक्टर है, इसका नाम है ऑसकर, ऑसकर नाइजल से कहता है, कि वो बहुत ही डेंजरस है, उससे तुम दूर रहना, यहाँ पर वो मेमी के बारे में और भी कुछ जानना है, वो नाइजल को अपने रूम में लेकर आता है, मीमी और ऑसकर हजबन वाइफ हैं, पर फिर भी एक रूम में वो नहीं रह रहे, ऑसकर फिर नाइजल को उसकी स्टोरी बताना स्टार्ट करता है, ऑसकर पैरिस में रहता था, एक दिन वो ब उठानी पड़ी ऑसकर को पैरिस बहुत पसंद था उसके ग्रैंड फादर रीच थे उनकी डेट के बाद ऑसकर को बहुत सारे पैसे मिले इसी वज़े से वो पैरिस में मुव हो चुका है वो खुद एक बड़ा राइटर बनना चाहता है पैरिस में बहुत सारे बड़े राइ उसकर ने उसे ढूणने का बहुत राइ किया पर ढूणनी पाया एक दिन वो दूसरी लड़की के साथ डेट पर आया हुआ था वहां की वेटरेस मीमी थी डेट छोड़कर वो मीमी से बात करने लग गया मीमी भी ऑसकर को पहचान लेती है ऑसकर गयता है कि मैंने तुम्हें गुमते हैं इनकी डेट खतम ही नहीं होती है और सुबह आती है ओसकर मीमी से कहता है कि मैं तुम्हें हर जगा ढून रहा था क्या तुम्हें लगा था कि तुम मुझसे फिर से मिलोगी मीमी कहती है कि हाँ अपनी परस में से एक नोटबुक निकालती है इस नोटबुक में ओसकर ने उसे जो टिकेट दिया था ये रखा हुआ है यानि कि सिर्फ ओसकर को ही मीमी अच्छे लगे थी ऐसा नहीं था मीमी को भी ओसकर बहुत पसंद आया था थोड़ी तेर में वो ओसकर के अपार्मेंट में आते है ओसकर ब्रेकफास्स बनाता है वो फायर जलाते है ए ये फिर एक साथ ही रह रहे थे डेट पर जाते थे मज़े करते थे इनकी एक दूसरे के रिए डिजायर्स बढ़ती चली गई जब सब कुछ डिटेल में ओसकर नाइजल को पता रहा था तो नाइजल इससे अंकमफटेबल हो जाता है कि मुझे पता नहीं है कि मुझे तुम इतने डिटेल में इस सब क्यों बता रहे हो वो फिर यहां से चला जाता है अगली सुबा अपनी वाई फियोना को यह सब बताता है जब नाइजल और फियोना यह लंज कर रहे थे तो यह उसके पास ऑसकर आता है वो उन्हें लंज किरे जॉइन करता है उसके साथ मीमी भी पर मीमी कैप्टेन के साथ जा कर लेंज करती है आसकर फियोना को देखकर ότι इंप्रेस्ट होता है कह inherent तुमने बहुत सारा पोटेंशियल है अपनी तारीप सुनकर फियोना शर्मा जाती है वो फिर फियोना से बुछता है तुमारे हस्बन से मुझे बात करनी है खिलना भी स्टार्ट कर दिया अमने फ्ודה स्वक्रण को कि अनुट करने लग गये आशकर जो भी लिखता था विमी अधिकए ऐक दिन मीमी और ओसकर बाहर में गए थे और मीमी की फैंड भी थी जिसके ओसर बात करने लग आखे CR उसे जलाने के लिए एक दूसरे आदमी के साथ डांस करने लग गए इससे ओसकर जेलस हो गया ओसकर को रियलाइज नहीं हुआ था कि ये इतना उसे अफ्रेक करेगा वो मेमी को अकेला ही छोड़कर घर आ गया मेमी जब घर पहुचती है तो गहती है कि तुमने ये स्टार्ट किया था औसकर गुसा है तो उसे वह मना लेती है अब बहुत सारे दिन हो चुके है ये एक दूसरे के साथ इंटिमेट होते थे और इससे ही इनकी रिलेशन्शिप आगे बढ़ती थी औसकर को फिर लगने लग गया कि इनफ नहीं है आगे वह बताने वाला था पर मीमी वहा करती है कहती है कि औसकर की सब बातों पर तुम बिलिव मत करना बहुत सारी चीज़े इमेजिन भी करता है उसे बोलती है कि तुम्हारे साथ मुझे प्राइवेट में बात करनी है उसे टाइम देखकर एक रूम में आने के लिए कहती है मीमी ने नाइजल को जहां आने के लि स्टोरी सुनने के बाद ही तुम्हारे चांसे उसके साथ अच्छे होंगे नाइजल पूछता है कि तुम यह सब क्यों करें हो ऑसकर पैरलाइस्ड है तुम मिमी की नीड़्स वह पूरी नहीं कर सकता वो मीमी के लिए सही आतमें धुनने के लिए उससे हल्प करता है अचानक स उसे पहले अच्छी लगती थी और वो नहीं लगती एक दिन सिटी में बबलीशर आई हुई है औसकर उसे मिलने के लिए आता है मीमी की वज़े से उस पबलीशर पर ड्रिंग गिर जाती है यह मीटिंग यही खतम होती है औसकर मीमी पर बहुत चीड़ा हुआ है वो गहता है क मेरे बुक पबलीश होने के चांसेस पहले ही बहुत ही कम है मीमी बोलती है कि वो पबलीशर तुमसे सही से बात नहीं कर रही थी औसकर इस पर और भी जड़ जाता है वे लोगों के साथ कुछ भी करो तुम्हें इससे क्यों इतना फरक पड़ता है वो गुसे-गुसे में कह पासा कर कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो मुझे इस तरह से चाने मत दो मीमी बहुत ही परस्वेसिव है तो ऑसकर डारेकली उससे ब्रेक अप भी नहीं कर पा रहा यह दोनों हमेशा एक साथ ही रहते और ज्यादा कुछ फन भी कर नहीं सकते ऑसकर को अब लगने आय हुए थे औसकर मीमी को समझाता है चीजे कितनी भी अच्छी क्यों नहीं हो वो कभी ना कभी end होने ही वाली है हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है मीमी को कुछ भी समझ में नहीं आता तो ऑसकर कहता है कि हम दोनों में relationship खराब हो जाए इससे पहले हमें break up कर लेन चाहिए हमारी एक दूसरे के साथ अच्छी मेमरीज है तो इन्हें ऐसे ही रहने देना चाहिए मीमी भी समझ लेती है और वहाँ से चली जाती है ऑसकर अप सिंगल है तो उसे सही लगता है वह पार्टी में जाता है मज़े करता है एक दिन जब वह पार्टी से घर पर आया तो मीमी उसके डोल स्टेप पर थी वो रो रही है गिड़ गिड़ा रही है वो कहती है कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती है तुम्हें जो भी लगे वो तुम करो तुम्हें अगर पार्टी में जाना है तो पार्टी में जाओ किसी और के साथ तुम्हें सोना है तो तुम वो भी कर सकते हो, पर प्लीज मुझे तुम्हारे साथ रहने दो, आसकर रियलाइज करता है कि मीमी इतनी आसानी से उसे नहीं छोड़ने वाली, वो अब और एक प्लान बनाता है, वो अब मीमी को इतना तंग करेगा, यो खुद आसकर को छोड़ कर चली जाएगी, वो अपना ट्राय करती है, ओसकर के लिए उसका फेवरेट फुड बनाती है, ओसकर इसे भी घटिया बोलता है, ओसकर उसे पार्टी में लिजाकर दूसरी लड़कियों से बात करता है, उसकी इंसल्ट करता है, एक दिन मीमी ओसकर से गएती है कि मैं ब्रेइगन ंड हूँ, ये सुनकर प्लेन में औसकर मीमी से कहता है कि मैं अपना लगश रखने के लिए जा रहा हूँ आगे जाकर पाइलट के सामने वो उसका पेट दुक रहा है नाटक करता है उसे वो नीचे उतार देते हैं और मीमी अकेली माया मी चली जाती है इसी तरीके से औसकर ने मीमी से पीछा छुड करता है कि तुम जो भी कह रहे हो यह सच नहीं हो सकता अगर यह सच होता तो तुम्हें बहुत ही किल्टी महसुस होता तुम यह सब मुझे नहीं बता दे उसे लेट हो रहा था तो यहां से वो जा रहा है भाराने के बाद मीमी उसे मिलती है मीमी कहती है कि मैं चाहती हूँ क के साथ चक्कर है रात में फियोना बीमार पर जाती है नाइजल फियोना को गुज को लिया लेता है जिससे वो सो जाती है इसके बाद वो ऑसकर के पास फिर से आगे की स्टोरी सुनने के लिए पहुच चुका है वो ऑसकर कहता है यह मीमी मेरे लाइफ में नहीं थी तो बहुत मज़े करने लग गया था दिन रात पार्टी करता था अलग-अलग डेट्स पर जाता था एक दिन ऐसे वो बहुत ही ड्रंग था और उसका एक्सिडन्ट हो गया उसके पेर पर फ्रैक्चर लगा और हॉस्पिडल में था उसे मिलने के लिए फिर से मीमी आये मीमी को देखकर व उसने मुझसे प्यार किया मीमी को डांसर बना था तो उसने उसे अपर्जुनिटी दी जब उसे आसकर के बारे में पता चला तो देखने के लिए वो बहुच गए ऑसकर ने मीमी के साथ इतना सब कुछ गलत किया है पर फे भी वो मीमी से सही बात नहीं करता मीमी वहाँ से जा रहे थी पर अपना माइंड उसने चेंज कर लिया ओसकर के पेड़ पर चोड़ आई थी तो कुछ कर नहीं सकता था मीमी ने उसे नीचे गिरा दिया उसके लेक्स को बुरी तरीके से हट किया इसी वज़ेसे वो हमें शाकिले पैरलाइस्ट हो गया अब ओसकर से बदला लेने के लिए मीमी खुद उसका खैल रखने लग गए उसका जैसा मन वता था एक खिलोनों की तरह वो ओसकर को ट्रीट करती थी इसमें एक ही जीज उसे दिन रात खिलाएगी एक ही जगा पर उसे इंशुलिन देगी जैसे उसे तगलीफ हो इसी तरह से उसे टॉर्चर करती थी एक दिन ओसकर का बड़्डे था तो मीमी ने उसे गन गिफ्ट की इसके पीछे का रिजन था कि ओसकर इसे खुद कुशी कर सकता है एक दिन ये दोनों पार्क में आय हुए थे एक छोटे लड़के के साथ ओसकर खेलता है ओसकर मीमी से सौरी कहता है कहता है कि मैं तुम्हें अबोर्शन करने के लिए कहा क्योंकि मुझे लगता था कि मैं फादर बनने का डिजर्विंग नहीं हूँ ओसकर अब पैरलाइस्ट है तु उसे कभी भी बच्चे नहीं हो सकते है वो मीमी से कहता है कि अगर तुम जाहो तो तुम्हें बच्चे हो सकते है मीमी कहती है कि अबोर्शन के बाद मुझे इन्फिक्शन हो गया था वो अभी फिर से कभी pregnant नहीं होगी ऑसकर को बहुत पूरा लगता है उसे पच्टाव आता है बहता है कि मैं बहुत इखटी आदमी था मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था मीमी ऑसकर से कहती है कि हम अब एक दुसरे के साथ है जो भी है वो सही है आसकर को लगता है कि मीमी अभी भी उसे प्यार करती है आसकर को जेलस फील कर आने के लिए मीमी एक दिन एक लड़के को घर लेकर आती है उसके साथ इंटीMet हो जाती है इन दूनों की रिलेुशनशिप अब इसी तरह किसे बन गए मीमी आसकर के साथ कुछ भी कर सकती थी वो उसका खैल रख रही थी तो आसकर और कुछ बोल भी नहीं सकता एक दिन इन दोनों ने शादी कर ली आसकर फिर नाइजल से कहता है कि मुझे हमेशा डर लगता है कि मीमी को कोई अच्छा आदमी मिलेगा और उसे वो प्यार करने लग जाएगी मुझे फिर वो शायद छोड़ देगी इसलिए आसकर मीमी की फिजिकल लीड्स कम्लेट करने के लिए कोई आदमी ढूनता है वो चाहता है कि मीमी किसी की भी प्यार में ना पड़े अब नाइजल ने पूरी स्टोरी सुन ली है रात में पार्टी है जहाँ पर वो मीमी से मिलता है वो उसके साथ डांस करता है वो एक दूसरे को किस करते है पर मीमी ज़रा दूर होती है कहती है कि तुमारी वाइफ हमें देख रही है एक्च्वल में ओसकर ने फियोना के लिए एक ड्रिंक बेची थी उसके बाद वो पार्टी में फिर से वापस आ गए जैसे हम देख सकते हैं कि ओसकर को लोगों के साथ गेम्स खिलना अच्छा लगता है नाइजल फिर फियोना को सौरी केने के लिए आता है पर फियोना उसका कुछ भी नहीं मानती फियोना फिर खुद मीमी के साथ डांस करने लगती है यह देखकर आसकर बहुत रसता है राद में मीमी और फियोना यह दोनों एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है जब नाइजल यह देखता है तो बहुत ही खुसा है वो आसकर को मारने लगता है आसकर अपनी गन निकालता है नाइजल कहता है कि वो गन मुझे देदो वरना तुम किसी को हट कर दोगे आसकर गेता है इसके बाद मैं किसी को भी हट नहीं करूँगा वो मिमी को शूट करकर मार डालता है अपने आपको भी एक गोली मार कर सूसाइट कर लेता है फियोना ये सब देखकर बहुत डर गई थी नाइजल और फियोना ये दोनों अपनी गलती रेलाइस करते है इन्होंने एक दूसरे को माफ कर दिया है इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है अगर हम इस मूवी में देखें तो आसकर सिर्फ मिमी की बाड़ी से पैर करता था मिमी ओसकर से सही से पैर करने लग गए थी और कभी भी उसे छोड़ना नहीं चाहती थी ओसकर ने उसे बहुत हट किया पर फिर भी उसके साथ रुकी इतने घटी आदमी के साथ रुकना ये उसकी गल्दी थी जिस तरह से शुरुआत में मिमी से ओसकर अपसेस्ट था मिमी भी उसे उसी तरीके से अपसेस्ट हो गए उसे रिवेंज लेने के लिए हमेशा उसे बान कर रखना चाहती थी लास्ट में ओसकर के लिए ये सब बहुत ही पैनफुल हो गया उसने मिमी को मार कर कुछ सुसाइट कर ली अगर हम नाईजल और फियोना की बात करें तो अल्रेडी इनके मैरेज में प्रॉलम चल रही थी इन दोनोंने फिर कुछ गल्दिया की और अब रियलाइज किया है कि ये गलत था लास्ट इंसिडन के बाद अब शायद इनका मैरेज सही हो सकता है